सरधा बाटे रंगवा तू लगई ताए बालम, फगुआ महीनवा जे करना आवेला सजनवा बड़ा दुख देला। सजन राजधानी पकड़ के आ जइयो, आ जइयो, आ जइयो। ना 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 रे मारो मुझे पिचकारी, असो के होली में अइबा ना घर त ले ली ही जान फगुनवा हो।
फागुन महीना है, होली की बयार बहने लगी है और होली में रंगों का काफ़ी महत्व होता है और आज हम होली की बेहतरीन गाने आपको सुनाएंगे। नमस्कार, मैं हूं अनुजा, Samachar Plus Jharkhand Bihar के स्पेशल प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ यहाँ पर लोक गायिका देवी हैं, देवी से बातचीत करेंगे और बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो शायद आपको नहीं पता होगी, तो आज वो रिवील करने वाले हैं हम लोग। बहुत बहुत स्वागत है Devi.
Thank you so much.
अच्छा, होली आ रहा है, होली को लेकर क्या कुछ प्लान कर रही हैं आप इस बार?
अ, होली में बहुत सारे मेरे अ, गीत भी आए हुए हैं और अ, पहले के भी बहुत सारे गीत हैं लोगों के बीच हैं, लोग उसको सुन सकते हैं और बाकी अभी कुछ नए सॉन्ग्स भी आए हैं।
होली में मैं देखी हूँ आपके बहुत सारे सॉन्ग्स हैं, लाइक दर्जनों ऐसे सॉन्ग्स हैं जो एक तरह से कह सकते हैं कि रोमांस पर बेस्ड है, खास करके हस्बैंड वाइफ पर। आप बहुत ऐसे गाने पसंद करती हैं क्या?
जी हाँ, बिल्कुल। मुझे लगता है कि अ, इसको एक श्रृंगार रस बोलते हैं और जीवन में अगर आपके जीवन में रोमांस नहीं है तो मुझे लगता है कि लाइफ थोड़ी सी अ, बेरस होती है। तो लॉट ऑफ, क्योंकि गाने के माध्यम से हम एक अच्छा एहसास कर पाते हैं, इसलिए बहुत सारे मैंने रोमांटिक गीत गाए हैं।
एक, एक मैं गाना सुन रही थी आपका कि फागुन में बयार करके था कि एक मतलब जो बहुत लोग होते हैं, खास करके Jharkhand Bihar के लोग होते हैं, वो बाहर जाते हैं हस्बैंड्स काम करने के लिए और होली का इंतज़ार करते हैं, उनकी वाइफ भी इंतज़ार कर रही होती है, हस्बैंड्स छुट्टी लेते हैं, पहले से ही बोल रहे होते हैं बॉस को कि मुझे छुट्टी चाहिए क्योंकि मुझे होली में जाना है।
जी।
एक गाना है ऐसा आपका, चाहूंगी कि आप थोड़ा गुनगुना दें।
जी हाँ, हाँ, वो ऐसे हैं। <clears throat> फगुनी बयरिया सतावे हो, मनवा हमार बहकावे हो। फगुनी बयरिया सतावे हो, मनवा हमार बहकावे हो। असर में बानी चली ऐताए बालम, सरधा बाटे रंगवा तू लगैताए बालम, सरधा बाटे रंगवा तू लगैताए बालम।
और इसी वजह से दर्शक जो है आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। कुछ आप बता रही थी कि अपकमिंग कुछ होली को लेकर आ रहा है।
हाँ, मेरा एक सॉन्ग आया है, फागुन करके आया है, फगुआ आया है, फिर अ, और भी सारे सॉन्ग्स आए हैं, अ, ले ली ही जान फगुनवा, इस तरह से बहुत सारे सॉन्ग्स आए हैं।
अच्छा, आपके बहुत सारे भोजपुरी सॉन्ग्स हैं जो कि संस्कृति पर बेस्ड हैं, एक तो होली पर है, आपको किस में ज़्यादा मज़ा आता है?
देखिए, गाने तो जो भी पसंद आते हैं उसी को मैं गाती हूँ। मैंने बहुत सारे अलग-अलग टाइप के गाने गाए। मैंने एक गाना गाया था, यारा ओ यारा तेरी अदाओं ने मारा,
ऐसे काम नहीं चलेगा, थोड़ा गुनगुनाना पड़ेगा।
मतलब मैं बता रही हूँ। और अ, मैंने डिफरेंट स्टाइल जो फोक सॉन्ग्स है वो भी गाए, कुछ मॉडर्न टाइप के भी गाने गाए। तो हर तरह के गाने मैं गाती हूँ, हर तरह के गाने में मज़ा आता है। तो चलिए यारा आप कह रही हो तो दो लाइन सुना देते हैं। <clears throat> यारा ओ यारा तेरी अदाओं ने मारा, यारा ओ यारा तेरी अदाओं ने मारा, बिन तेरे हम कैसे रहे, जीना है मुश्किल हमारा, यारा ओ यारा तेरी अदाओं ने मारा।
और बहुत सारे स्टेज परफॉर्मेंस भी आप देती हैं। मैं जानना चाहूँगी कि स्टेज परफॉर्मेंस में कैसा फील होता है, और ख़ास करके जब अगर होली के गीत गा रही होती हैं तो कैसा लगता है?
देखिए, अ, जो कलाकार होते हैं, अ, उनका जो, अ, मतलब सबसे ज़्यादा सुखद पल होता है वो स्टेज के ऊपर ही होता है, क्योंकि स्टेज पे आपके सामने पब्लिक होती है और आपको सामने से बिल्कुल, अ, अ, रिस्पॉन्स करती है, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और मैंने कई मतलब देश में कई जगहों पे मैंने शोज़ किए, इवन विदेशों में भी मेरे शोज़ होते हैं।
वहाँ से कैसा रिस्पॉन्स आता है?
बहुत अच्छा। मैं रशिया भी करके शो आई कुछ साल पहले, फिर मैं, अ, दुबई गई थी, फिर मैं कतार गई थी, उसके बाद, अ, बहुत सारे ऐसे कंट्री, मॉरिशस में मैंने, अ, शो किया, फिर यूरोप में कई बार गई। तो अच्छा लगता है। और मुझे लगता है कि जो बाहर जो लोग इंडियन बसे हुए हैं उनको अपने कलाकारों को देख के बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो मिस करते हैं, वो फेस्टिवल मिस करते हैं, छठ मिस करते हैं। तो मैं वहाँ जाके जब अपने छठ के गाने गाती हूँ या फिर वैसे सॉन्ग्स, अ, जैसे बिहार के जो सॉन्ग्स गाती हूँ, तो लोगों को काफ़ी अच्छा लगता है।
कुछ मैं आपके इंटरव्यूज़ देख रही थी, बहुत सारे ऐसे भोजपुरी गाने हैं जिससे आपको थोड़ी बहुत आपत्ति होती है, ऐसा क्यों?
देखिए, आजकल के जो भोजपुरी गाने हैं वो तो किसी को अच्छे नहीं लगते हैं और ना उसका कोई स्टैंडर्ड है, लेकिन, अ, हर कोई अपने हिसाब से काम करता है और मैं अपने हिसाब से कर रही हूँ और मुझे इसका अच्छा रिस्पॉन्स भी मिलता है, लोग मुझे प्यार भी करते हैं। और मैं, मैं जहाँ भी जाती हूँ लोग भोजपुरी की आज की जो, अ, मतलब जो दशा है उस पर क्वेश्चन करते हैं, लेकिन मुझे यही पता है कि जो चीज़ें अच्छी नहीं होती हैं वो ज़्यादा दिन तक टिकती नहीं है, उसका कोई भी भविष्य नहीं होता है।
तो इस बार होली का क्या प्लान है आपका? <laughs> क्या कर रही होली?
होली में बहुत सारे, अ, गीत भी हैं और मैं ऋषिकेश रहती हूँ, तो इस बार मोस्ट प्रॉब्ली मैं ऋषि-, ऋषिकेश ही रहूँगी, क्योंकि मेरी फैमिली भी वहीं, अ, शिफ्ट हो गई। मेरे मदर फादर पहले छपरा में रहते थे, क्योंकि दोनों प्रोफेसर थे वहाँ पे।
लेकिन चूंकि आप बिहार में भी रही हैं, अभी आप ऋषिकेश में रह रही हैं, दोनों जगह आप होली सेलिब्रेट की होंगी, कहाँ ज़्यादा मज़ा आता है आपको?
हाँ। देखिए, मज़ा तो दोनों ही जगह आता है, अपने अपने तरीके से लोग रंग खेलते हैं। बिहार में थोड़ा सा, अ, होली थोड़े थोड़ा डिफरेंट होता है, वहाँ पे बारह एक बजे तक होली ख़त्म हो जाती है, लेकिन हम लोग दो तरह से होली कहते हैं, एक सुबह में भी खेलते हैं, एक शाम में भी लोग अबीर लगाते हैं एक दूसरे को, हाँ सूखी होली भी खेलते हैं।
सूखी होली।
तो मुझे लगता है कि बिहार की होली थोड़ी ज़्यादा स्ट्रांग होती है, वहाँ पे बस बारह एक बजे तक ख़त्म हो जाती है।
अच्छा, आपके जितने भी सॉन्ग्स हैं लोगों को बहुत पसंद आते हैं, लेकिन देवी को अपना ऐसा कौन सा गाना है जो सबसे ज्यादा अच्छा लगता हो, खास करके फागुन को लेकर, होली को लेकर?
अच्छा चलिए, आप फागुन की बात कर रहे हैं तो एक जो इस बार लेटेस्ट सॉन्ग आया है वो सुना देते हैं। <clears throat> जे करना आवेला सजनवा बड़ा दुख देला फगुआ महीनवा, जे करना आवेला सजनवा बड़ा दुख देला फगुआ महीनवा, फगुआ महीनवा हो फगुआ महीनवा, फगुआ महीनवा हो फगुआ महीनवा, रतिया सुतल होवे मुश्किलवा बड़ा दुख देला फगुआ महीनवा, जे करना आवेला सजनवा बड़ा दुख देला फगुआ महीनवा।
तो देखिए, अ, इस स्पेशल एपिसोड में अभी थोड़ा और बाकी है, कुछ और गाने गवाएंगे हम देवी से, तो आप बस इंतजार कीजिए। बस यहाँ पे रुक रहे एक छोटे से ब्रेक के लिए, फौरन होंगे यहाँ से।
सरधा बाटे रंगवा तू लगई ताए बालम फगुआ महीनवा, जे करना आवेला सजनवा बड़ा दुख देला, सजन राजधानी पकड़ के आ जइयो आ जइयो आ जइयो, ना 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 रे मारो मुझे पिचकारी, असो के होली में अइबा ना घर त ले ली ही जान फगुनवा हो, सरधा बाटे रंगवा तू लगई ताए बालम फगुआ महीनवा, जे करना आवेला सजनवा बड़ा दुख देला, सजन राजधानी पकड़ के आ जइयो आ जइयो आ जइयो, ना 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 रे मारो मुझे पिचकारी, असो के होली में अइबा ना घर त ले ली ही जान फगुनवा हो।
तो ब्रेक के बाद वापस से आपका स्वागत है होली के इस खास प्रोग्राम में, और हमारे साथ देवी यहाँ पर मौजूद हैं और लगातार जो आपको पसंद है गाने वो गा रही हैं। और मुझे लगता है कि आप लोग इंतजार कर रहे होंगे जो इनका सबसे सुपर डुपर हिट गाना है सजन राजधानी, वो आप लोग जरूर सुनना पसंद करेंगे, तो क्यों ना एक बार वो गुनगुना लिया जाए।
बिल्कुल। <clears throat> जब आए होली दिवाली तू ले आइयो चुनरी लाली, चुनरी ना लइयो तो ना लइयो, सजन राजधानी पकड़ के आ जइयो, आ जइयो, आ जइयो, सजन राजधानी पकड़ के आ जइयो, आ जइयो, आ जइयो। ले लो कागज ले लो कलम, लिख दो अपना पता बलम, जाके जल्दी से आओगे, खाओ पहले मेरी कसम। किया तन मन है तुझ पे अर्पण, लइयो भूल न जाइयो कंगन, कंगन ना लइयो तो ना लइयो, सजन राजधानी पकड़ के आ जइयो, आ जइयो, आ जइयो, सजन राजधानी पकड़ के आ जइयो, आ जइयो, आ जइयो।
अब समझ में आया ये सुपर डुपर हिट क्यों था, क्योंकि मैं यहाँ पे बैठ के ही झूम रही थी। काफी इंटरेस्टिंग था। अच्छा, बहुत सारे सिंगर्स ऐसे हैं यहाँ पर भी, अ, कई लोक गायिका हैं जो स्ट्रगल कर रहे हैं, उनके लिए आप क्या एडवाइस देना चाहेंगे, क्योंकि आपका जो स्ट्रगल रहा है बहुत लंबा रहा है।
आ, देखिए, मैं लोगों से इतना ही कहना चाहती हूँ कि आप जो भी कार्य कर रहे हैं उसको कितने बेहतर तरीके से आप कर सकते हैं उस पे अ, विचार करना चाहिए। और संगीत तो एक अद्भुत गिफ्ट है, अगर आपके अंदर संगीत है तो आपकी लाइफ बड़ी सुमधुर हो जाती है, लाइफ भी सुमधुर हो जा, हो जाती है। और लोगों को, जैसे मैं जो लड़के लड़कियां उनको मैं कहूँगी संगीत को अ, सीखना भी चाहिए। आपके अंदर कला है उसको निखारने के लिए थोड़ा सा ट्रेनिंग जो है वो भी आपको बेहतर करता है। तो एक अच्छे टीचर से आप ज़रूर ट्रेनिंग लेनी चाहिए और अपनी क्वालिटी को दिन पर दिन बेहतर करने की कोशिश करनी चाहिए।
एक, एक पर्सनल सवाल रहेगा, होली को लेकर सबके लाइफ में एक स्टोरी होता है, <laughs> आपके लाइफ में कोई लव स्टोरी टाइप है क्या?
आ, देखिए, लव स्टोरी अब होली पे तो उतना याद नहीं आ रहा है। <laughs> हाँ, लेकिन हम लोग ह- होली में शरारतें बहुत करते हैं और मुझे याद है कि मैं बहुत ज़्यादा शुरू से ही बहुत ही सोशल रही हूँ, मतलब बहुत एक्टिव, लोगों से मिलना जुलना मुझे पसंद है।
काफी टाइम हो गया। <laughs>
तो होली में मैं काफ़ी एक्साइटेड हो जाती थी और बहुत मतलब दस दिन पहले से हम लोग रंग खेलना शुरू करते थे। कभी छत से किसी को रंग अ, लगा दिया या कुछ, तो काफ़ी शरारतें करते थे।
लेकिन, अ, मतलब जब आप जैसे जैसे बड़ी हुई तब उसके बाद शरारती नहीं रही?
मतलब <laughs> नहीं, ऐसा नहीं है, अभी भी है वो तो अ,
वो दिख रहा है हमें <laughs> एक्चुअली।
हाँ, वो तो अभी तो है, अभी ऐसा नहीं है।
कुछ हिंदी गाने भी सुनते हैं क्योंकि बहुत सारे फैंस हैं जो चाहते हैं कि आपसे, आपकी आवाज़ में थोड़ी हिंदी गाने भी वो सुन लें।
ठीक है, अभी मेरा हिंदी सॉन्ग भी आया है, भीग जाऊंगी, वो सुनाती हैं।
अच्छा।
होली में जी दूर से ही कर लो राम राम, छेड़ेंगे तो थाने में लिखा दूंगी तेरा नाम। होली में जी दूर से ही कर लो राम राम, छेड़ेंगे तो थाने में लिखा दूंगी तेरा नाम। ना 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 रे मारो मुझे पिचकारी, ना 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 रे मारो मुझे पिचकारी, भीग जाऊंगी तो तुझे दूंगी गारी, भीग जाऊंगी तो तुझे दूंगी गारी।
बहुत खूब। मतलब इस बार जो हमारा प्रोग्राम होगा ना, मुझे लगता है कि दर्शक पहले से ही वेट कर रहे होंगे कि कब आएंगी आप और लोग आपको सुनेंगे। कुछ Hindi songs और भी हैं, मैं, मैं जानना चाहती हूँ कि आपके फेवरेट गाने कौन से हैं वह हिंदी में?
Thank you so much. बहुत सारे ऐसे गाने हैं। एक गीत जो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर भी हुआ है और इसका लिरिक्स बहुत अच्छा है, तो मैं अपने दर्शकों को सुना देती हूँ।
और वैसे भी आपको लिरिक्स अच्छे लगते हैं तो आप वो गुनगुनाते रहती हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, लिरिक्स is very important, तो सुना देते हैं। ये जो हल्का हल्का सुरूर है सब तेरी नजर का कसूर है, ये जो हल्का हल्का सुरूर है सब तेरी नजर का कसूर है, तूने जाम नजर से पिला दिया, मुझे एक शराबी बना दिया, मुझे एक शराबी बना दिया। मेरी जिंदगी मेरे यार सुन तेरे प्यार की है ये कैसी धुन, मेरी जिंदगी मेरे यार सुन तेरे प्यार की है ये कैसी धुन, तेरी एक अदा ने ये क्या किया, मुझे तेरा दीवाना बना दिया, मुझे तेरा दीवाना बना दिया।
मन कर रहा है सुनती जाऊं, <laughs> बस सुनती जाऊं। अच्छा, ऐसा कोई स्टेज परफॉर्मेंस जब आप होली में दे रही हो और वो आपके लिए एकदम यादगार बन गया हो?
हाँ, होता है कई बार लोग काफ़ी एक्साइटेड हो जाते हैं। मेरे प्रोग्राम्स में ये होता है कि लोग काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं। एक बार मैं रशिया में परफॉर्म कर रही थी, तो वहाँ रशियन लोग भी मतलब थे वहाँ पे, तो वहाँ पे काफ़ी रूल्स था कि कोई मंच पे नहीं आ सकता है, लेकिन एक रशियन लड़की बिल्कुल एकदम मतलब जो सिक्योरिटी था उसको एकदम तोड़ते हुए सीधे मंच पे आके पूरा नाचने लगी और मतलब काफ़ी वो लोग पब्लिक भी काफ़ी खुश हो गई थी उस मोमेंट को देख के। तो बहुत अच्छा लगता है जब
उस वक्त आपको कैसा लगता है? मतलब ऐसा लगता है कि जिंदगी की सबसे बड़ी अचीवमेंट यही है।
हाँ बिल्कुल, जब पब्लिक इस तरह से आपके प्रति एक्साइटेड हो जाती है। कई बार प्रोग्राम्स में क्या होता है कि प्रोग्राम के बाद हम लोग शो खत्म करके गाड़ी से जा रहे होते हैं तो पीछे पता चलता है कि जो पचास पब्लिक है वो भी आपके साथ साथ दौड़ रही है आपके पीछे पीछे। तो ये सारी चीज़ें मुझे लगता है कि कलाकार के लिए एक बहुत बड़ा पुरस्कार होता है।
अच्छा, इतने ज्यादा फैन फॉलोइंग है आपकी, कैसा लगता है? मतलब और मतलब कितनी मेहनत रही होगी इसके पीछे, कितना संघर्ष रहा?
बहुत अच्छा लगता है। देखिए, मेहनत तो बहुत ज़्यादा नहीं मैं कहूँगी, कुछ तो गॉड गिफ्ट भी होता है और जब आप चीज़ों से प्यार करते हैं तो वो आपको मेहनत नहीं दिखता, वो अपने आप ऑटोमेटिक होता है। मैं जब गाती हूँ तो मैं गाती हूँ, मैं इसको ऐसे नहीं लगता है मैं बहुत मेहनत कर रही हूँ या एफर्ट लगा रही हूँ। मैं गाती हूँ, मेरे शोज़ भी तीन तीन चार चार घंटे के हो जाते हैं लगातार, आ, मतलब शो हो जाते हैं। और किसी भी कलाकार के लिए सबसे बड़ा पुरस्कार जो होता है वो लोगों का जो रियल कनेक्शन आपके साथ है। तो मेरे साथ लोग काफ़ी रियल तरीके से मुझे लाइक करते हैं, मतलब वो रियल वाले फ़ैन होते हैं। तो ये चीज़ें मुझे काफ़ी मतलब अच्छा लगता है। कई बार मैं किसी से मिलने जाती हूँ तो बोलते हैं कि मेरे बच्चे तो सोते ही नहीं है जब तक कि आपका गाना नहीं सुनते हैं। कवना रंग में रंगाइल तू बाड़ा जाई के देहरा दुनवा हो, कवना रंग में रंगाइल तू बाड़ा जाई के देहरा दुनवा हो, असो के होली में अइबा ना घर त ले ली जान फगुनवा हो, असो के होली में अइबा ना घर त ले ली जान फगुनवा हो, जल्दी से जल्दी टिकट कटाला देखी के कोनो सुदिनवा हो, जल्दी से जल्दी टिकट कटाला देखी के कोनो सुदिनवा हो, असो के होली में अइबा ना घर त ले ली जान फगुनवा हो, असो के होली में अइबा ना घर त ले ली जान फगुनवा हो।
बहुत बढ़िया। अच्छा, ऐसा जानना चाहूंगी कि एक कोई ऐसा गाना जिसकी लिरिक्स आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगी हो, चाहे वो हिंदी हो, भोजपुरी हो, कोई भी लैंग्वेज में।
एक सॉन्ग है जो मुझे उसका लिरिक्स बहुत अच्छा लगता है क्योंकि वो एक सुंदर एटमॉस्फेयर मतलब क्रिएट करता है। उसमें लाइन है पतली मोरी कमरिया। वैसे मेरा कमर उतना मोटा मतलब पतला नहीं है, बट लेकिन ये सॉन्ग मुझे अच्छा लगता है, सुना देती हूँ।
<laughs> कोई बात नहीं, ठीक है, डेडिकेट तो किया जा सकता है।
हाँ, मतलब एक सुंदर लड़की का बिंब आता है तो मुझे अच्छा लगता है। <laughs> शायद आपके ऊपर ज़्यादा सूट करेगा।
शुरू की। अरे नहीं,
<laughs> ये सॉन्ग आपके लिए।
Thank you so much.
पतली मोरी कमरिया जैसे लचके है अमुआ की डार हो राजा जी, तिरछी मोरी नजरिया जैसे कि चले छुरी कटार हो राजा जी, पतली मोरी कमरिया जैसे लचके है अमुआ की डार हो राजा जी, बादर गरजे बिजुरी चमके, बादर गरजे बिजुरी चमके, मन जिया मोर घबराए, जिया मोर घबराए, तहरा के कछु सुध बुध नाही हो, तहरा के कछ सुध बुध नाही, सुनियो दिलवर जाने, सुनियो दिलवर जाने। नाजुक मोरी कलैया, नाजुक मोरी कलैया, जैसे कि छुई मुई फुलवा के डार हो राजा जी। नाजुक मोरी कलैया, जैसे कि छुई मुई फुलवा के डार हो राजा जी। पतली मोरी कमरिया, जैसे लचके है अमुआ के डार हो राजा जी। तिरछी मोरी नजरिया, जैसे कि चल छुरे कटार हो राजा जी।
मतलब ये सच में लग रहा था कि आपका फेवरेट है, इतने मन से गा रही थी, इतने प्यार से गा रही थी और सच में बहुत सुंदर ये गाना था और लिरिक्स भी बहुत अच्छा था।
इसको लिखा है चंद्रभूषण जी ने, जिनके बहुत सारे गाने मैंने गाए। एक गीत आया था जो बहुत ही फेमस हुआ था, यारा ओ यारा, और भी बहुत तमाम इनके गीत मैंने गाए हैं।
अच्छा, कई आर्टिस्ट जो हैं वो काम कर रहे हैं, आप क्या उम्मीद करती हैं जो न्यू जनरेशन आ रही है किस तरह के गाने लेकर आए?
बस इतना कहना चाहती हूँ कि जब आप एक अच्छी प्रस्तुति करते हैं तो आपको भी अच्छा लगता है और सामने वाले को भी अच्छा लगता है। तो अपनी प्रस्तुति को बेहतर तरीके से करें और संगीत जो है वो आपके लाइफ को भी बहुत बेहतरीन बनाता है। आप देखिएगा कि हमारे जो भी रस्म रिवाज हैं वो बिना संगीत के नहीं हैं।
बिल्कुल, चाहे वो शादी हो, मुंडन हो,
जन्म से लेकर शादी, मुंडन हो, इवन मृत्यु तक में भी, मृत्यु के बाद निर्गुण गाया जाता है। तो हर जगह संगीत है। तो हमें यही कोशिश करनी चाहिए कि जितना अच्छा हो सके लिरिक्स पे भी बहुत ध्यान देने की ज़रूरत होती है, क्योंकि लिरिक्स भी ना एक, एक इमेज जो है, एक जो दृश्य है वो क्रिएट करता है। तो अच्छा गायकी होनी चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ अच्छा लिरिक्स भी होना चाहिए।
बिल्कुल। और एक बार आखिरी बार अब लास्ट गाना एक बार सुनना चाहूंगी जो आप इस होली में लोगों को डेडिकेट करना चाहेंगे।
अब मैंने जो भी गाने सुनाए आपको इसी होली के आ, सुनाए हैं, लेकिन मैं चाहती हूँ कि एक मेरा पुराना गीत है, बट होली जो है वो राधा कृष्ण के बिना अधूरा है। तो मैं एक राधा कृष्ण का सुना देते हैं, बड़ा ही सुंदर सा गीत है। रसिया ना माने रे मोरे आँखों में डारे गुलाल, हो रसिया ना माने रे मोरे आँखों में डारे गुलाल। अबीरा उड़ावत और रंग छिड़कत, अबीरा उड़ावत और रंग छिड़कत, मुख पर मलत गुलाल, मुख पर मलत गुलाल, हो रसिया ना माने रे मोरे आँखों में डार गुलाल, हो रसिया ना माने रे मोरे आँखों में डारे गुलाल।
बहुत खूब, बहुत खूब, मतलब इतना मधुर, इतना सुंदर, बहुत अच्छा है। एक और गाने की डिमांड करूंगी, ऐसा आपको लग रहा होगा मैं बहुत ज्यादा डिमांड कर रही हूँ, बट Samachar Plus के दर्शकों के लिए एक गाना।
ये तो अच्छी बात है। चलिए, एक गीत ऐसा है जो कि काफ़ी पॉपुलर है। वैसे तो बहुत सारे गाने पॉपुलर हैं, लेकिन मैं अभी, अ, रांची में हूँ तो मैं सोचती हूँ थोड़ा नागपुरी टच का एक सॉन्ग सुना देती हूँ।
बहुत बहुत खूब, तो खुश हो जाएंगे हमारे दर्शक।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। <clears throat> पूरा नागपुरी नहीं है बट, अ, थोड़ा सा फ्लेवर है, फ्लेवर है बस। हम्म। आज मिलोगे कि कल मिलोगे, आज मिलोगे कि कल मिलोगे, अरे बोल मेरी जान तुम कब मिलोगे, अरे बोल मेरी जान तुम कब मिलोगे। आज मिलूंगी हाँ कल मिलूंगी, आज मिलूंगी हाँ कल मिलूंगी, अरे दिल दिया राजा मैं मिलती रहूंगी, अरे दिल दिया राजा मैं मिलती रहूंगी। ये प्यार में सनम धोखा नहीं देना रे, पगले बना के कहीं छोड़ नहीं देना रे। ये प्यार में सनम धोखा नहीं देना रे, पगले बना के कहीं छोड़ नहीं देना रे। खा लो तुम मेरी कसम, छोड़ोगे ना मेरा संग। खा लो तुम मेरी कसम, छोड़ोगे ना मेरा संग। होवे इतवार या होवे हड़ताल, होवे इतवार या होवे हड़ताल, अरे रोज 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 मैं तुमसे मिलूंगी, हाँ रोज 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 मैं मिलती रहूंगी। आज मिलूंगी हाँ कल मिलूंगी, आज मिलूंगी हाँ कल मिलूंगी, अरे दिल दिया राजा मैं मिलती रहूंगी, अरे दिल दिया राजा मैं मिलती रहूंगी, अरे दिल दिया राजा मैं मिलती रहूंगी।
बहुत अच्छा, इसमें नोक झोंक भी था, एक प्रॉमिस भी था और नागपुरी टेस्ट था, वो फ्लेवर था, तो लोग इसे बहुत पसंद करेंगे।
फ्लेवर था।
ये अपकमिंग है या फिर आ चुका है?
ये आ चुका है बहुत साल पहले, बट मुझे अच्छा लगता है ये सॉन्ग।
बहुत बढ़िया। एक, अ, लास्ट में Samachar Plus के दर्शकों के लिए होली पर एक कुछ शुभकामनाएं।
आ, बिल्कुल, आ, Samachar Plus देखने वाले सभी लोगों को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और दो लाइन अपना सुना देते हैं होली का एक बहुत ही, आ, एंड करते हैं एक होली के बेहतरीन गाने से। अरे लाली रे लाली चुनरिया बोल बोल गोरिया ना, लाली रे लाली चुनरिया बोल बोल गोरिया ना, टेढ़ी रे मेरी डगरिया गगरी छलके ना, टेढ़ी रे मेरी डगरिया गगरे छल के ना, कि छल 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 के गगरिया कि मोरा भीगी जाए चुनरिया, कि छल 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 के गगरिया कि मोरा भीगी जाए चुनरिया। कैसे संभालो चुनरिया बोल बोल गोरियाना, कैसे संभालो चुनरिया बोल बोल गोरियाना, टेढ़ी रे मेरी डगरिया गगरी छल के ना, टेढ़ी रे मेरी डगरिया गगरी छल के ना। Happy Holi to all of you.
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत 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 अच्छा लगा। और ये हमारा होली का प्रोग्राम जो है हमको लगता है कि बहुत अच्छा लगा होगा आपको, क्योंकि जो हमारे फ्लेवर्स हैं, नागपुरी फ्लेवर्स हुए, भोजपुरी फ्लेवर्स हुए, हिंदी फ्लेवर्स हैं, सारे इस प्रोग्राम में आपको मिल गया हो। और देवी जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे साथ जुड़ी, यहाँ पर हमारे दर्शकों को थोड़ा एंटरटेन कर पाई बेशक। तो मेरे साथ इस होली प्रोग्राम में फिलहाल इतना ही, और देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप samachar plus jharkhand Bihar से जुड़े रहिए और होली की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएं।
सरधा बाटे रंगवा तू लगई ताए बालम, फगुआ महीनावा जे करना आवेला सजनवा बड़ा दुख देला। सजन राजधानी पकड़ के आ जइयो आ जइयो आ जइयो, ना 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 रे मारो मुझे पिचकारी। असो के होली में अइबा ना घर त ले ली ही जान फगुनवा हो।